Hello and welcome you all to Lers crack it. तो ये है LEGAL HISTORY सीरीज़ की नेक्स्ट और लास्ट वीडियो, क्योंकि इससे पहले सात वीडियोस करीब करीब आ चुकी हैं, तो ये लास्ट वीडियो होने वाली है। इसके बाद जो LEGAL HISTORY का पोर्शन है, जो students RO/ARO exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं ट्वेंटी थर्ड जनवरी को, advocate general का जो पेपर होगा, तो उनके लिए बहुत ही रामबाण है एक तरीके से। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो मैंने लीगल ग्लॉसरी कवर कर दी है, लीगल ग्लॉसरी देख लीजिएगा और ये LEGAL HISTORY की पूरी सीरीज़ देख लीजिएगा। आपके सारे क्वेश्चन उम्मीद है मुझे वहाँ पे बन जाएंगे। कोई एक आध क्वेश्चन अगर रह जाए तो देखिए मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन ये कि आपके मैक्सिमम क्वेश्चंस वहाँ पे हो जाएंगे LEGAL HISTORY में से। इतना इस तरह से LEGAL HISTORY यहाँ पे कवर कर दी गई है। साथ ही साथ बताना चाहूँगा गाइस, जो लोग Lers crack it के चैनल पे आज पहली बार आए हैं वो आप प्लीज़ जो यहाँ पे यूट्यूब चैनल है उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ हमारा एक free telegram channel भी है, तो जो लोग यहाँ पे वीडियोस देखते हैं वो free telegram channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए, वो फ्री है। उसका लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। कुछ स्टूडेंट्स जो प्रिपरेशन कर रहे हैं RO/ARO एग्जाम की ट्वेंटी थर्ड जनवरी को, वे अगर चाहते हैं कि वो Test Series दें और अपनी परफॉर्मेंस को एक बार इवेल्युएट कर लें कि उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, कितना उनको आता है, तो आप Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। Test Series ज्वाइन करने के लिए आप seven double six five eight zero पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं और Test Series को ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ कुछ स्टूडेंट्स चाह रहे थे कि उनको लीगल ग्लॉसरी, LEGAL HISTORY की उनको पी डी एफ्स मिल जाएँ, तो जिन स्टूडेंट्स को पी डी एफ चाहिए वो लोग भी मुझे इसी नंबर पर seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज करके पी डी एफ्स ले सकते हैं। पी डी एफ्स पेड हैं और Test Series भी पेड है, तो जो स्टूडेंट्स चाहते हैं वो ले सकते हैं, बाकी नहीं तो सब जो कंटेंट है, वीडियो तो फ्री है ही, यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगर बात करें तो हम लास्ट में यानी कि कल जो वीडियो चल रही थी, पिछली वीडियो में आपने fundamental rights and directive principles of state policy हम पढ़ रहे थे और इसमें आगे आते आते हम यहाँ तक आ गए थे, तो आज थोड़ा सा पोर्शन रह गया, इसको कवर कर लेंगे, उसके बाद आपका LEGAL HISTORY खत्म हो जाएगी, फिर वर्ल्ड हिस्ट्री स्टार्ट करेंगे। तो नेक्स्ट आती है कि the provisions are not enforceable, यानी कि हम मैंने कल ये आपको बता दिया था जाते जाते कि जो directive principles of state policy के जो प्रोविजंस हैं ये इन्फोर्सेबल नहीं है किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में, but provide guidance in carrying out and drafting laws, यानी कि सरकार किस तरह से कानून बनाए, किस तरह के कानून बनाए, उन कानून के अंदर क्या होना चाहिए, उसको जो गाइडेंस प्रोवाइड करती है सरकार को, वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स प्रोवाइड करते हैं regarding human and social development. किस तरह से मानव विकास और समाज का विकास किस तरह से होगा, डेवलपमेंट किस तरह से होगा, तो उस चीज़ को जो प्रोवाइड करती है, गाइडेंस जो प्रोवाइड करती हैं, वो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स प्रोवाइड करते हैं। The provisions laid in this part include right to an adequate means of livelihood होना चाहिए, आर्टिकल थर्टी नाइन कहता है ये। Right to equal pay for equal work for both man and women thirty nine में है। हेल्दी वर्किंग कंडीशंस होनी चाहिए विमेन के लिए, मैन के लिए, बच्चों के लिए। प्रोटेक्शन होनी चाहिए बच्चों की, एक्सप्लोइटेशन नहीं होना चाहिए उनका, मॉरल और मटीरियल अबेंडनमेंट नहीं होना चाहिए। प्रोविजन फॉर इक्वल जस्टिस है ना, इक्वल जस्टिस और फ्री लीगल एड होना मिलना चाहिए।
Organisation of village panchayat, village panchayat आपको बनानी है, आर्टिकल 40 के तहत आती है। लोकल विलेज बॉडीज होनी चाहिए, सेल्फ गवर्नमेंट, सेल्फ गवर्नमेंट का जो प्रोविजन जो डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में दे रखा है, बाद में इसको सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट से इसको आ, क्या बना, बना दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशनल भी बना दिया गया इसको। राइट टू वर्क यानी सबको काम करने का अधिकार है, है ना, एजुकेट करने का अधिकार है, ठीक है। Public assistance in case of unemployment, यानी कि अगर कोई पर्सन अनएम्प्लॉयड है तो उसको पब्लिक असिस्टेंस मिलेगी, है ना। ओल्ड एज में, सिकनेस में, डिसेबलमेंट में, अदर्स में अगर ऐसी कोई दिक्कतें हैं उस टाइम पे सबको उसको हेल्प मिलेगी। तो मतलब बहुत ही एक सुशासित प्रदेश कैसे बन सकता है उसकी परिकल्पना की गई है डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स के अंदर। तो सरकार अब इसको कितना फॉलो करती है वो सरकार के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन अगर सरकार ये काम नहीं करती तो आप इसको लेके कोर्ट में नहीं जा सकते कि सरकार ऐसा काम नहीं कर रही जबकि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में ये लिखा हुआ तो है लेकिन डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स में लिखा हुआ है। अगर ये फंडामेंटल राइट्स में लिखा हुआ होता तो आप जा सकते थे। हाउसेज ऑफ द पार्लियामेंट की बात करें तो द पार्लियामेंट ऑफ इंडिया में एक बाइकैमरल सिस्टम है, यानी कि हमारे यहाँ दो हाउसेज हैं, एक लोअर हाउस है जिसको लोकसभा कहते हैं, एक अपर हाउस है जिसको राज्यसभा कहते हैं। The lower house is the Lok Sabha यानी house of the people, upper house is called the Rajya Sabha यानी काउंसिल ऑफ स्टेट्स। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने अडॉप्ट किया bicameral legislature system as it believed that a federal system with a stronger central union in comparison to the states was the most feasible form of government for a massive and greatly diverse country. तो भारत क्योंकि बहुत बड़ा, बहुत विशाल और बहुत ही डाइवर्स कंट्री है, इस वजह से यहाँ पे हमारे यहाँ स्ट्रॉन्ग सेंटर होना बहुत ज़रूरी था। अगर स्ट्रॉन्ग सेंटर ना होता तो हो सकता था कि देश का विखंडन हो जाता, यानी देश की जो इंटीग्रिटी है, अखंडता है, वो ना मेंटेन रह पाती। Would not be adequate to meet the country challenges. और अगर ये वीक रह जाता, यूनिकैमरल सिस्टम रहता, यूनिकैमरल सिस्टम जो है वो ना काफ़ी होता और कि कंट्री को जो चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं वो उससे उभर कर ना आ पाता, इसलिए बाइकैमरल सिस्टम बहुत ज़रूरी था। मैक्सिमम स्ट्रेंथ जो है लोकसभा की अब 550 है, पहले 552 हुआ करती थी, अब 550 है। These members of the Lok Sabha elected directly by adult suffrage, यानी कि जो भी 18 साल से वयस्क एडल्ट पर्सन होगा वो वोट दे सकते हैं। Where citizens who are 18 years of age, जो भी 18 साल से ऊपर का है वो वोट दे सकते हैं। देखिए सेम चीज़ हिंदी में भी लिखी हुई है, तो English हिंदी मत कीजिए, जो भी हिंदी का स्टूडेंट है वो हिंदी में पढ़ लीजिए, English का स्टूडेंट English में पढ़ लीजिए। Earlier two members were also nominated from the Anglo Indian community. तो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी से भी दो मेंबर चुने जाते थे, लेकिन जो 2019 का 104 यानी वन ज़ीरो फोर्थ है ना, एक सौ चारवां जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ उसके वजह से अब दो मेंबर्स जो एंग्लो इंडियन कम्युनिटी के हैं लोकसभा में, और एक एक मेंबर हुआ करता था राज्य सरकारों में, तो उन सबको यानी कि स्टेट की लेजिस्लेटिव असेंबली में उसको हटा दिया गया है। द राज्यसभा में ढाई सौ मेंबर्स ही हैं, जिसमें से दो सौ अड़तीस इलेक्टेड होते हैं इनडायरेक्टली स्टेट लेजिस्लेचर्स के द्वारा, और बारह मेंबर्स को प्रेसिडेंट नॉमिनेट करते हैं। क्वेश्चन पूछ सकते हैं प्रेसिडेंट कितने को नॉमिनेट करते हैं, बारह मेंबर्स को नॉमिनेट करते हैं। जो दो सौ अड़तीस मेंबर राज्यसभा में इलेक्ट होते हैं वो डायरेक्टली होते हैं या इनडायरेक्टली होते हैं, वो इनडायरेक्ट इलेक्शंस होते हैं। हम लोग राज्यसभा के मेंबर चुन के नहीं भेजते, हम लोग तो सिर्फ लोकसभा के मेंबर चुन के भेजते हैं जो एटीन प्लस लोग हैं, नॉर्मल भारत के जो सिटीजन्स हैं।
बाकी राज्यसभा के मेंबर्स को चुनने में हेल्प अलग अलग स्टेट्स की लेजिस्लेटिव असेंबलीज करती हैं। नेक्स्ट बात आती है सेंट्रल स्टेट रिलेशंस की। तो देखिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सेंट्रल स्टेट रिलेशन। अगर सेंट्रल स्टेट का रिलेशन अच्छा रहेगा तो दोनों प्रोग्रेस करेंगे, अगर सेंट्रल स्टेट के रिलेशन में कुछ खटपट रहेगी, कुछ प्रॉब्लम रहेगी, तो वहाँ पर फिर ऐसे ही होता है, कभी गवर्नर चेंज होते हैं, कभी चीफ मिनिस्टर चेंज होते हैं, कभी सरकारें गिरती हैं, सरकारें खड़ी होती हैं, ऐसे ही चलता रहता है, डेवलपमेंट वहाँ कुछ नहीं होता। Various articles and schedules of the Constitution lay down rules about the powers of the central and state governments as well as the relations between them. यानी कई सारे आर्टिकल्स हैं, शेड्यूल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो कुछ पावर्स और बताती हैं, रूल्स बताती हैं कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास और स्टेट गवर्नमेंट के पास हैं, और सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में रिलेशन कैसा रहेगा वो ये बताती हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है सेवन्थ शेड्यूल जो, और ये आर्टिकल 246 के अंदर मैंशनड है तीनों लिस्ट भी आप बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेवन्थ शेड्यूल के अंदर तीन लिस्ट मेंशनड है, यूनियन लिस्ट, स्टेट लिस्ट और कॉन्करेंट लिस्ट, यानी कि संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो ये तीन सूचियां हैं जिसके तहत कुछ सब्जेक्ट्स लिखे हुए हैं कि किन किन सब्जेक्ट्स पर कौन कौन सी सरकार कानून बना सकती है। अगर पूछा जाए ये तीनों लिस्ट कहाँ पे है, सेवन्थ शेड्यूल में है। और ये तीनों लिस्ट वैसे आर्टिकल वाइज कौन से आर्टिकल में है कॉन्स्टिट्यूशन में, तो आर्टिकल 246, 246 में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। These three list define the legislative jurisdiction. तो किस किस का लेजिस्लेटिव ज्यूरिसडिक्शन यानी कि क्षेत्राधिकार कितना है, यानी कि आपका कानून बनाने का क्षेत्राधिकार कितना है तीनों का, चाहे वो, अ, राज्य सरकार हो चाहे वो केंद्र सरकार हो, किसका कितना कितना है वो ये लिस्ट बताती हैं। Central government has the executive legislative authority to frame laws over matters listed in the union list. Central government union list के ऊपर कानून बनाती है, स्टेट गवर्नमेंट स्टेट लिस्ट के ऊपर कानून बनाती है, कॉन्करेंट लिस्ट के ऊपर जो कानून बनाते हैं वो दोनों लोग बनाते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट भी और स्टेट गवर्नमेंट भी। हालांकि उसमें कुछ कंडीशंस हैं, वो भी हम आगे देखेंगे। There are 97 items in the union list. Union list में 97 आइटम्स हैं, जैसे कि foreign affairs, defence, armed forces, communication, post, telegraph, foreign trade, है ना, जो भी इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं और जो पूरे देश के लेवल पे होती हैं वो यूनियन लिस्ट में है। स्टेट गवर्नमेंट के पास जो पावर्स हैं वो स्टेट लिस्ट में जो मैटर्स मेंशनड हैं उसके ऊपर बनाती है वो। जैसे कि अगर आप देखें तो पुलिस हो गया, लॉ एंड ऑर्डर हो गया, तो ये सब स्टेट गवर्नमेंट के पास होती हैं। कुछ एक्सेप्शनल सिचुएशंस होती हैं जिसमें जैसे कि इमरजेंसी हो गई, नेशनल इंटरेस्ट है या इंटरनेशनल ट्रेड है, जब सेंटर जो है अगर चाहे तो स्टेट लिस्ट के मैटर पर भी लेजिस्लेशन बना सकता है, कानून बना सकता है। अगर वो चीज़ बहुत ज़्यादा नेशनल इंपॉर्टेंस की है, पब्लिक इंपॉर्टेंस की है, नेशनल इंटरेस्ट की है, तो सेंटर उस पर ओवररीच कर सकता है। 61 सब्जेक्ट्स हैं स्टेट लिस्ट में, जैसे कि पब्लिक ऑर्डर हो गया, पुलिस हो गया, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस हो गया, यानी कि अगर आप देखेंगे तो सेंट्रल लेवल पे कभी भी जजेस का रिक्रूटमेंट नहीं होता, यानी आप जो जाते हैं हर स्टेट में P C S J, P C S judiciary का एग्जाम होता है, उसके तहत आप जाते हैं, धीरे धीरे आप लोग हाई कोर्ट में प्रमोट होते हैं, फिर आप सुप्रीम कोर्ट में प्रमोट होते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस, फिर प्रिजन, जेल जो होती है, लोकल गवर्नमेंट्स, है ना, और एग्रीकल्चर। तो ये ऐसे कई सारे सब्जेक्ट्स हैं, 61 सब्जेक्ट्स हैं जो स्टेट लिस्ट में हैं और स्टेट गवर्नमेंट उस पर कानून बनाती है।
Both parliament and state legislatures have powers over matters enumerated in the concurrent list. देखिए कॉन्करेंट लिस्ट जो समवर्ती सूची है जो ऑस्ट्रेलिया से अपनाई गई है, अगर पूछा जाए तो कॉन्करेंट लिस्ट कहाँ से अपनाया गया है, कॉन्करेंट लिस्ट का प्रोविजन ऑस्ट्रेलिया से। तो पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों के दोनों उसके ऊपर कानून बना सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक कैविएट है, सावधानी है, वो बरतनी है। क्या? देखिए स्टेट लिस्ट भी, स्टेट भी कानून बना सकता है उस टॉपिक पे, पार्लियामेंट भी कानून बना सकता है उस टॉपिक पे, लेकिन इन केस अगर जो राज्य ने कानून बनाया और जो पार्लियामेंट ने कानून बनाया दोनों में टकराव होता है, है ना, दोनों में कॉन्ट्रडिक्शन होता है, तो दोनों मतलब अपोजिट बात कहते हैं, तो हम पार्लियामेंट की बात मानी जाएगी, स्टेट गवर्नमेंट की बात नहीं मानी जाएगी। सिंपल सी बात है, क्योंकि पार्लियामेंट यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट मजबूत है, वो ऊपर है स्टेट गवर्नमेंट के, तो इसलिए उसकी बात मानी जाएगी, स्टेट गवर्नमेंट की बात नहीं मानी जाएगी। However the parliament has supremacy in this list, है ना, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी है। इसके अंदर बावन आइटम्स हैं, जैसे कि क्रिमिनल सिविल प्रोसीजर यानी कि जो सी आर पी सी है ना, civil code of criminal procedure या code of civil procedure C C P C है ना, शादी के बारे में कोई इशू है, डिवोर्स का है, इकोनॉमिक और स्पेशल प्लानिंग है, ट्रेड यूनियन होता है, बिजली हो गई, न्यूज़पेपर, किताबें, education, population control, family planning, ये जितने भी सब्जेक्ट्स हैं ये सब कॉन्करेंट लिस्ट के हैं। इसके ऊपर स्टेट भी अपना कानून बना सकता है और सेंट्रल गवर्नमेंट भी अपना कानून बना सकती है। और जो रेसिडुअरी आइटम्स हैं वो सेंटर के पास होते हैं, यानी कि जो भी कोई ऐसा मुद्दा जो इन तीनों लिस्ट में नहीं है वो मुद्दा जो होगा उसको रेसिडुअरी आइटम कहते हैं। जो बच गया आइटम उसको रेसिडुअरी आइटम कहा, और उसके ऊपर कानून बनाने का हक किसको होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को होगा। इमरजेंसी प्रोविजंस की अगर मैं बात करूँ तो emergency provisions are provided in part eighteen of the constitution, है ना, पार्ट एटीन्थ में है, आर्टिकल 352 से लेकर आर्टिकल 366 तक। These provide that during emergency central government में सुपरसीड द स्टेट गवर्नमेंट. तो सेंट्रल गवर्नमेंट सुपरसीड कर सकता है स्टेट गवर्नमेंट को जब भी इमरजेंसी लगेगी, रूल द कंट्री और one or more states in unitary fashion. तो यूनिटरी फैशन में यानी कि एकात्मक प्रणाली में कानून, एकात्मक प्रणाली में जो राज्य सर, जो केंद्र सरकार होगी सॉरी, वो क्या कर पाएगी, वो कंट्रोल करेगी, रूल करेगी उस स्टेट पे भी अगर इमरजेंसी लगी हुई है तो। प्रेसिडेंट को एडवाइस करेगा कौन, कैबिनेट ऑफ मिनिस्टर्स, यानी कि सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो हैं कैबिनेट मिनिस्टर, वो प्रेसिडेंट को इस पर एडवाइस करेंगे और वो इमरजेंसी का प्रोक्लेमेशन कर देंगे। इमरजेंसी जो घोषित करेंगे आर्टिकल तीन सौ बावन के तहत वो प्रेसिडेंट करेंगे on the advice of cabinet ministers. The grounds for emergency, grounds क्या इमरजेंसी के, इमरजेंसी किस किस बेसिस पे लगाई जा सकती है, एक तो थ्रेट टू द नेशन है ना, कि देश को खतरा है अंदरूनी और बाहर के सोर्सेज से, failure of the constitutional machinery. देखिए जब नेशन फ्रॉम इंटरनेशनल और एक्सटर्नल सोर्सेज से जो लगती है इमरजेंसी, वो लगती है नेशनल इमरजेंसी, पूरे विश्व पूरे देश में लगती है। कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर का मतलब हो गया किसी राज्य की सरकार अगर सही से काम नहीं कर पा रही, तो इसका मतलब यह है कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल ने मशीनरी बनाई थी स्टेट गवर्नमेंट की सरकार की, वो अपने काम नहीं कर पा रही, वो फेल हो गई है। इसलिए जो किसी स्टेट में प्रेसिडेंट रूल हम कहते हैं कि भाई प्रेसिडेंट रूल लग गया, तो वो जो प्रेसिडेंट रूल लगता है उसको हम कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी का फेलियर कहते हैं, और वो आर्टिकल 356 से प्रेसिडेंट लगाते हैं, और उसके टाइम पे सारा चार्ज जो हो जाता है वो चीफ मिनिस्टर से हटकर गवर्नर पे आ जाता है। गवर्नर काम करते हैं on the behalf of the president. And situations of financial crisis. Financial crisis यानी कि अगर वित्तीय संकट कभी देश के ऊपर आ जाए, आर्टिकल 360 के तहत ही कह, कहते हैं, आर्टिकल 360 में कह रखा है कि अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी कभी लगानी हो तो वो आर्टिकल 360 में लगेगी। फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक भारत में नहीं लगी। Accordingly the president is concerned to declare three types of emergencies. कौन कौन सी? नेशनल इमरजेंसी, स्टेट इमरजेंसी या financial emergency. During the period of emergency president may override many provisions of the constitution including the fundamental rights. तो फंडामेंटल राइट्स को भी, के प्रोविजंस को भी जो प्रेसिडेंट जो हैं ओवरराइड कर सकते हैं, इसके ऊपर उठ के जा सकते हैं इमरजेंसी के दौरान। जुडिशियल सिस्टम की बात करें तो जुडिशियल सिस्टम में अगर आप देखें तो पूरा एक कोर्ट का सिस्टम है, इंटीग्रेटेड कोर्ट का सिस्टम है। सुप्रीम कोर्ट है सबसे ऊपर, उसके नीचे हाई कोर्ट्स हैं और उसके नीचे सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं। सुप्रीम कोर्ट हाईएस्ट कोर्ट है, यानी सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, फिर इसके नीचे कई सारी हाई कोर्ट्स हैं, 25 हाई कोर्ट्स हैं, और इसके नीचे कई सारी हर स्टेट में अंदर कोर्ट होती हैं, जिसको हम सेशन कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, है ना, यानी कि जिला न्यायालय, है ना, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो गया जिला न्यायालय, और सेशन कोर्ट हो गया सत्र न्यायालय, है ना, फैमिली कोर्ट्स हो गई, है ना, ट्रिब्यूनल्स हो गई। तो ऐसे करके कई सारी कोर्ट्स होती हैं जो नीचे होती हैं, और सबसे ऊपर सुप्रीम कोर्ट है, उसके नीचे हाई कोर्ट है, उसके नीचे सब छोटी छोटी कोर्ट्स हैं। तो क्या कह रहा है, तो Supreme Court is the highest court और the apex court in India. सबसे ऊपर जो कोर्ट है वो सुप्रीम कोर्ट है। It has original, एक ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है इसके पास, एपिलेट जुरिस्डिक्शन है, एडवाइजरी। ओरिजिनल का मतलब है कि कुछ केस ऐसे हैं जो सिर्फ इसी के पास आएंगे। एपिलेट का मतलब है कुछ केस ऐसे होंगे जो अपील के द्वारा सुप्रीम कोर्ट के पास आएंगे, और एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन ऐसे कुछ केसेस होते हैं जब जब प्रेसिडेंट आर्टिकल 143 के तहत कुछ एडवाइस मांगते हैं सुप्रीम कोर्ट से, कोई पब्लिक इंपॉर्टेंस का इशू है, इंटरनेशनल अफेयर्स का कोई इशू है जिसको प्रेसिडेंट को कोई रिक्वायरमेंट है एडवाइस की, तो प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट से अवेल कर सकते हैं ये facility. Under its original jurisdiction it takes up disputes, है ना, कौन कौन से डिस्प्यूट्स हैं, हालांकि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, इन्वॉल्विंग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कोई डिस्प्यूट हो गया, राज्य सरकार में केंद्र सरकार में, या दो राज्य सरकारों में कोई डिस्प्यूट हो गया, या कई सारी राज्य सरकारें एक तरफ हैं और केंद्र सरकार एक तरफ है, इसमें डिस्प्यूट हो गया, तो ये जितने भी इश्यूज होंगे उन सब पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन होगा। साथ ही साथ आपका फंडामेंटल राइट अगर ब्रीच हो गया, है ना, फंडामेंटल राइट था आपका कोई और उसको ब्रीच कर दिया सरकार ने, तो क्या होगा, आर्टिकल 32 के तहत आप सीधे सीधे से कहाँ पहुँच जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट पहुँच जाएंगे। Supreme Court is the final court of appeal, final court of appeal है भारत में, इसके ऊपर कोई अपील, अपीलेट कोर्ट नहीं है। अगर, अ, जहाँ पर भी फांसी की सज़ा होती है, मौत की सज़ा होती है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, वहाँ पे आप एक बार प्रेसिडेंट के पास जा सकते हैं, बाकी तो, अ, सुप्रीम कोर्ट जो है वही फाइनल कोर्ट ऑफ अपील है।
एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन में Supreme Court provides opinion to the president, president को ओपिनियन देते हैं when the letter, यानी कि जो प्रेसिडेंट हैं स्पेसिफिकली रिक्वेस्ट करते हैं उस ओपिनियन के लिए, क्योंकि वो जो ओपिनियन होता है वो लॉ के लिए या पब्लिक इंपॉर्टेंस के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। हाई कोर्ट एग्जिस्ट करती है, ज़्यादातर स्टेट्स में हाई कोर्ट्स हैं, पच्चीस हाई कोर्ट्स हैं पूरे भारत में। Some high courts have jurisdiction over more than one state, कुछ हाई कोर्ट्स ऐसी हैं जिनका एक स्टेट से ऊपर जुरिस्डिक्शन है। हाई कोर्ट्स के पास भी ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन है। अ, अगर फंडामेंटल राइट ब्रीच होता है तो आप डायरेक्टली फंडामेंटल राइट ब्रीच होने पे ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन के तहत आर्टिकल 226 के तहत सीधे सीधे हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं। और हाई कोर्ट के पास अपीलेट जुरिस्डिक्शन भी है, यानी कि जो सबॉर्डिनेट्स कोर्ट्स हैं, जैसे जिला न्यायालय हो गया, सत्र न्यायालय हो गया, ट्रिब्यूनल्स हो गया, अगर वे कोई फैसला सुनाते हैं और उनके अगेंस्ट आपको जाना है तो वो उसके अगेंस्ट अगर आपको अपील करनी है तो आप हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं। A number of subordinate courts exist in every state. Her state में सबॉर्डिनेट कोर्ट्स एग्जिस्ट करती हैं और वो पूरी की पूरी तरह से कम्प्लीटली कंट्रोल होती हैं अंडर किसके? हाई कोर्ट के। हाई कोर्ट के वो अंडर होती हैं। प्रोमिनेंट सबॉर्डिनेट कोर्ट्स कौन कौन सी होती हैं? सिविल कोर्ट होती है, है ना, जिला जो सिविल कोर्ट्स होती हैं, क्रिमिनल कोर्ट्स होती हैं, है ना, ये हर डिस्ट्रिक्ट में एग्जिस्ट करती हैं। दूसरी जो स्पेशल कोर्ट्स, जो स्पेशल सबॉर्डिनेट कोर्ट्स हैं वो इंक्लूड करती हैं कौन कौन सी? फैमिली कोर्ट हो गई, labour court, land revenue court, ऐसे अलग अलग तरह की कोर्ट्स हैं। सबके लिए हर मुद्दे के लिए एक कोर्ट बना दी गई है। इसी तरह से ट्रिब्यूनल होते हैं, प्राधिकरण जिसको कहते हैं, तो ये भी अलग अलग बॉडीज़ हैं जो एक्ट करते हैं जुडिशली किसी भी स्पेसिफिक एरिया में, यानी कि किसी एक पर्टिकुलर मुद्दे को, पर्टिकुलर तरह के इश्यूज़ को सॉल्व करने के लिए एक ट्रिब्यूनल बना दिया जाता है। ठीक है, जैसे कि इनकम टैक्स के लिए ट्रिब्यूनल बनाते हैं, तो जो भी इनकम टैक्स का, जिसका भी इनकम टैक्स का इशू है उसे कोई और कोर्ट नहीं सुनेगा, इनकम टैक्स का जो ट्रिब्यूनल है वही सुनेगा। मिडिवल पीरियड के दौरान, ये देखिए यहाँ तक तो कंप्लीट हो गया हमारा ये आपका जो जुडिशियल सिस्टम था पूरा LEGAL HISTORY का। अभी दो तीन चीज़ें ऐसी थी कि जो, अ, एक्स्ट्रा थी जो अब तक कवर नहीं हुई थी पुरानी वीडियोज़ में, अ, हिस्ट्री की, एंशिएंट LEGAL HISTORY की, तो मैंने यहाँ पे पॉइंट्स में लिख दी है कि मिडीवल पीरियड के दौरान क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये, मध्यकालीन भारत में मिताक्षरा स्कूल जो है कानून का, Mitakshara school of law was the most prevalent law compiled by Chalukya rulers. तो चालुक्य रूलर ने इलेवेंथ सेंचुरी में जो स्कूल ऑफ लॉ बनाया था वो मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ बनाया था। पूछ सकते हैं आपसे कि ये किसने बनाया था, ये चालुक्य रूलर्स ने बनाया था, जो कि वेरी डेफिनेट इंटरप्रिटेशन है लॉ का। और आज जो ये मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ जो इम्प्लीमेंट होता है वो कौन इम्प्लीमेंट करता है? हिंदू जॉइंट फैमिली के जो कानून जो हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं? वो मिताक्षरा स्कूल ऑफ लॉ पे डिपेंड करते हैं। मुस्लिम्स के लिए जो कुरान है वो ही एक सुप्रीम और ओनली बुक है that contains the powers of Allah, है ना, जो सॉरी वर्ड्स ऑफ अल्लाह, यानी कि अल्लाह ने क्या कहा है, उनकी जो वाणी है, उन्होंने क्या शब्द बोले हैं, वो सब कुरान शरीफ में लिखी हुई है। During the Islamic era in India, जब इस्लामिक एरा था भारत में, हनाफी स्कूल ऑफ लॉ जो है वो भी एडमिनिस्टर हुआ था and practised which required non Muslim to pay tax called jizya. तो जिजिया अगर आप सबने सुना ही होगा कि हनाफी स्कूल ऑफ लॉ जब एडमिनिस्टर और प्रैक्टिस हुआ करता था भारत में, तो उस टाइम पे अगर किसी भी नॉन मुस्लिम को कोई भी तीर्थ यात्रा करनी है तो उसको एक जजिया कर देना होता था।
और ये इंपॉर्टेंट बात है कि थॉमस बेबिंगटन मकॉले जो थे ये फर्स्ट लॉ कमीशन के चेयरमैन थे। तो इंपॉर्टेंट बात है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि Thomas Babington Macaulay was the first chairman या was the chairman of the first law commission. तो दैट्स ऑल। तो इसी के साथ LEGAL HISTORY कंप्लीट होती है। LEGAL HISTORY में मुझे लगता है कि अब सब कुछ हो गया है कवर, अब कुछ नहीं बचा। इन केस अगर कुछ भी ब-, अ, बचा है और कुछ निकल के आता है तो एग्जाम होने से पहले मैं उसकी एक सेपरेट वीडियोस बना के यहाँ पे डाल दूँगा। तो जिन लोगों ने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं वो पुरानी वीडियोस देख लें, जैसे कि आपकी LEGAL HISTORY प्रिपेयर हो जाए। लीगल ग्लॉसरी अपलोडेड है उसकी वीडियोस, तो लीगल ग्लॉसरी देख लीजिए। और वर्ल्ड हिस्ट्री अब आएगी तो आप वर्ल्ड हिस्ट्री देख लीजिएगा, वर्ल्ड हिस्ट्री को प्रिपेयर कर लेना। जाते जाते बताना चाहूँगा कि जो लोग Test Series ज्वाइन करना चाहते हैं वो Test Series ज्वाइन कर सकते हैं। जिन लोगों को पीडीएफ चाहिए, अ, वो चाहते हैं कि उनको पीडीएफ मिल जाए तो वो मुझे seven double six five eight zero double four two one पर कॉल या मैसेज कर सकते हैं। और पीडीएफ या Test Series जिसको भी, जो भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं आप वो ले सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thank you and bye bye.